Hello everyone, welcome back. हमने लास्ट लेक्चर के अंदर पढ़ा भाई कि किस प्रकार से आप नोमेनक्लेचर करते हो। अब जो अपने पास नया टॉपिक नोमेनक्लेचर का एक पार्ट है, बट कुछ एग्जाम्पल जो कि कंपटीशन में, जेई के अंदर, नीट के अंदर पूछे जाते हैं, उनमें से कुछ एक टॉपिक के बारे में बात करते हैं। अपने पास कुछ इस तरह से हमने बना दिया ये स्ट्रक्चर। इस स्ट्रक्चर को बोलते हो आप साइक्लिक। क्या बोलते हो? साइक्लिक स्ट्रक्चर है। कौन सा? साइक्लोहेक्सेन। और इसकी नोमेनक्लेचर अगर हम करेंगे, हमने इसके बीच में एक लाइन लगा दी है ऐसे, ठीक है। इसके नोमेनक्लेचर की बात करते हैं। इसको आप बोलते हो दो साइक्लिक स्ट्रक्चर बन गई बाईसाइक्लो, इस तरह से ब्रैकेट में लिखोगे। जितने कार्बन इधर है और इतने ही जितने इधर है उसको लिखोगे कितने यहाँ पर टू, और यहाँ पर भी कितने टू, तो टू टू, जहाँ से ये दो साइक्लिक बनी है इस बीच वाले पार्ट पे कोई भी कार्बन नहीं, इसलिए जीरो। अब क्या ये साइक्लिक तो है ही, तो one two three four five six, छः कार्बन है, तो इसलिए हेक्स, सिंगल बॉन्ड इसलिए एन। तो ये थे बाईसाइक्लो की nomenclature, bicyclo two two zero hexane. दूसरा हम लेते हैं इसी प्रकार से और एग्जांपल ले लेते हैं। आप देखिए ना इस पे, मान लीजिए कि हमने ऐसे लिख दिया, अब की बार क्या बनेगा, बाईसाइक्लो, कितने इधर टू, इधर भी कितने हैं टू, और यहाँ पे कितना है वन, तो टू टू वन, कितने टोटल कार्बन हो गए one two three four five six और एक ये सेवन, तो हेप्ट सिंगल बॉन्ड के लिए एन, ठीक है। और एग्जाम्पल भी ले लेते हैं हम इसमें से और पढ़ लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास ये कंडीशन है, यहाँ से ये बना दिया, क्या लिखोगे, दो साइक्लिक है यहाँ पे, तो बाईसाइक्लो, ज़्यादा नंबर वाले को पहले लिखना है। यहाँ पर कितने, देखो इस तरफ तो एक कार्बन, इधर कितने वन टू थ्री, तो थ्री वन जीरो, कितने हैं टोटल कार्बन छः, हेक्स सिंगल बॉन्ड के लिए एन। समझ में आई भैया बात? तो इस प्रकार से आप बाईसाइक्लिक कंपाउंड की नोमेनक्लेचर करते हैं। कुछ एक और एग्जांपल ले लेते हैं इसी में, जैसे कि अपने पास है यहाँ से आपने ये कर दिया इसे। अब देखना यहाँ पे बाईसाइक्लो तो हो ही गया, यहाँ पे कितने हैं टू, यहाँ पे कितने टू, और दे यहाँ पर एक ये रहा और एक ये रहा, तो यहाँ पर कितने हो गया टू टू टू, कितने carbon total two one two three four five six seven eight, eight के लिए ऑक्ट, सिंगल बॉन्ड के लिए एन, ऑक्टेन। तो ये थे बाईसाइक्लिक कंपाउंड की जब आप नोमेनक्लेचर करते हो इस तरह से कर सकते हो, बहुत आसान सी चीज़ें हैं। इसके अलावा अगर हमारे पास कंडीशन थोड़ी सी चेंज कर लेते हैं, एक दो तरह के और कंपाउंड होते हैं जिसकी नोमेनक्लेचर की हम बात करते हैं। कैसे, देखिए हमारे पास है कुछ इस तरह का, अगर कंडीशन में कुछ ऐसा आ जाए कि ये कंडीशन आपने ले ली, यहाँ पे सी एच थ्री है, यहाँ पे भी सी एच थ्री है और यहाँ पे भी सी एच थ्री, बहुत आसान सी है। इसके नोमेनक्लेचर करने के लिए पहला तो अपने को ये सिलेक्ट तो करना ही है, तो अपने पास होगी कि लॉन्ग चेन तो यही है जो साइक्लिक स्ट्रक्चर, यही मेन रहेगी इसमें। अब नंबरिंग करनी है, नंबरिंग कहाँ से करें, नीचे से ऊपर करें या ऊपर से नीचे करें। उसके लिए आपको क्या करना है, इनको नंबरिंग दे लेते हैं पहले नंबर, जैसे कि one two three four five six. तो अगर आप इस तरह से लिखते हो तो अब ये देखिए सी एच थ्री ग्रुप कौन कौन सी पोजीशन पे आया है, पहली पे, दूसरी पे और चौथी पे। तो one plus two plus four is equal to seven. बताएँगे ये हमने क्यों जोड़ा। अगर आप ऊपर से नीचे करते तो कहाँ पे आता हूँ, one two three four, one पे, थ्री पे और फोर पे, तो one plus three plus four is equal to eight. आपको प्रेफरेंस देनी है किस चीज़ को, जहाँ पर नंबर स्मॉल आया है उस चीज़ को, इसलिए आप प्रेफरेंस किसको दोगे, वन टू और यहाँ पर कौन सा था फोर, वन टू फोर में सेवन आया था, इसलिए नीचे से ऊपर की तरफ आप लिखोगे। तो ये अपने पास कंडीशन आ गई इस तरह से। अब इसकी नेमिंग की बात करते हैं तो कौन कौन सी पोजीशन पे है मिथाइल ग्रुप, फर्स्ट सेकंड और फोर्थ। तो one two four tri methyl hept, hept या hex, sorry hex, hex ane, hexane, ये इसका होगी नोमेनक्लेचर। तो ये चीज़ आपको ज़रूर याद रखनी कि इस तरह से आप इसकी नोमेनक्लेचर कर सकते हो, ठीक है। अब एक और टाइप आता है कि मान लीजिए कि अपने पास साइक्लिक स्ट्रक्चर गिवन है, यहाँ पे एक इस तरह से है और यहाँ पर ये कंडीशन गिवन है। अब मेन चेन तो यही रहेगी अपने पास, अब साइड चेन होगी ये, इनमें से नंबरिंग यहाँ से स्टार्ट करें या फिर ऊपर से नीचे लेके आए। क्वेश्चन ये है, ये करने के लिए आपको अल्फ़ाबेटिकली चेक करना है। देखिए यहाँ पर है मिथ, इथ, प्रोप, प्रोपाइल और ये क्या है मिथाइल। अब अल्फ़ाबेटिकली आप देखोगे तो K L M N O P, M पहले आता है, तो एम तो मिथाइल से स्टार्ट हुआ था, इसलिए आप वन टू थ्री इस तरह से क्या करोगे, इसका नोमेनक्लेचर, सॉरी ये नंबरिंग करोगे। तो क्या आ गया अब अपने पास, ये तो अपने पास आ गई ये कंडीशन फोर फाइव सिक्स। अब आपको इसका I U P A name लिखना है, तो क्या लिखोगे, वन पे तो मिथाइल है, अब अल्फ़ाबेटिकली लिखना पड़ेगा, और थ्री पे क्या है प्रोपाइल, ठीक है। तो कौन सा पहले आया आपके पास, वन, तो आप क्या लिखोगे वन मिथाइल, ठीक है, थ्री प्रोपाइल, कितने हैं, छह कार्बन है, हेक्स एन, ये अपने पास इसका नोमेनक्लेचर हो जाएगी। समझ गए भाई, इस तरह से आप इसको कर सकते हो, बहुत आसान सी चीज़ें है। इसके अलावा एक और कंडीशन अपने पास हो सकती है, वो ये कि कंडीशन कुछ इस तरह की है, यहाँ पे दो कार्बन है और यहाँ पर ये चेन में ये चेंजमेंट। अब यहाँ पर आप नंबरिंग किधर से करोगे वो चीज़ देखिए, यहाँ पर कौन सा ग्रुप है, इथाइल, ई पहले एम बाद में, ये तो बात हमने मान ली, बट यहाँ पर अल्फ़ाबेटिकली चेक ना करके आप ये देखोगे कि साइड चेन ज़्यादा कहाँ पर है, तो यहाँ पर दो हैं, तो इसलिए यहाँ से स्टार्ट करोगे, यहाँ पे कितनी है एक, तो यहाँ से स्टार्ट करोगे one two three four five six. अब आगे इसके IUPAC की नेम, अब तीसरे पे क्या है इथाइल, पहले पे क्या है मिथाइल, तो अल्फ़ाबेटिकली अब चेक करोगे तो क्या हो गया थ्री इथाइल, वन पे है ना कितने, दो methyl, one one dia methyl hex ane, ये इसका हो गया IUPAC नोमेनक्लेचर। होप सो ये बात आपको समझ में आएगी किस तरह से अपने को नोमेनक्लेचर करनी है। तो सिंगल बॉन्ड की जो नोमेनक्लेचर है साइक्लिक कंपाउंड की है, ये अपनी यहाँ पर खत्म होती है। अब कुछ एक फंक्शनल ग्रुप जो आपको याद रखने हैं, किस तरह से आप उनको रखोगे, उनकी नेमिंग कैसे आएगी, तो फंक्शनल ग्रुप की आपको ध्यान रखना किस तरह से करोगे, ठीक है। इसको मिटा देते हैं भाई।
एक बार देख लेते हैं फंक्शनल ग्रुप में क्या करोगे आप। यह चीज़ आपको याद रखनी है, NCERT बुक में आपको दे रखा है अच्छे से। तो फंक्शनल ग्रुप में जैसे कि कार्बोक्सिलिक जो ग्रुप होता है अपने पास, कंपाउंड होता है, उसमें COH आप ग्रुप लगाते हो। फिर जैसे कि हमारे पास बुक में देखना भाई, NCERT की बुक आप ओपन करोगे तो उसी के अंदर आपको मिलेगा जो टेबल दे रखी है, कार्बोक्सिलिक है क्लास ऑफ कंपाउंड दे रखा है, दूसरा functional group of this structure COH होता है, IUPAC prefix इसमें कार्बोक्सी लिखते हैं और सुफिक्स की बात करें तो ओइक एसिड लिखते हैं। तो देख लेते हैं कौन कौन सा है। तो कार्बोक्सी कौन सा होता है, COOH group किसी के साथ जुड़ जाए। सुफिक्स लास्ट में क्या जोड़ते हैं इसमें, ओइक एसिड जोड़ते हैं, ओइक एसिड जोड़ा जाता है सुफिक्स में। इसलिए मैं यहाँ पर एक एग्जांपल लिखता हूँ C H three C O O H, तो कितना हो गया, मिथ इथ, ठीक है, क्या हो गया, इथ हो गया, तो इथेन लिखोगे, इथेन, ई को हटाकर लास्ट में सुफिक्स जोड़ दीजिए ओइक एसिड, तो क्या बन गया, इथेनोइक एसिड। तो ये तो रहा किसका, कार्बोक्सी ग्रुप दे रखा हो। दूसरा अपने पास दे रखा है क्या, ester, C O R, C O O R, last में लिखते हैं ए टी ई, क्या लिखते हैं, A T E, O, O A T E, O eight, ठीक है। इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं एक बार, C H three C O O C H three. अब देखिए यहाँ पर कौन सा ग्रुप है, मिथाइल, तो यहाँ पर लिखोगे मिथाइल, मिथ इथ इथेन, इसको हटाओ, इथेनोइक, नोएट, ओ ए टी थे ना, तो O A T E, methyl ethanoate, क्या लिख दोगे, मिथाइल इथेनोएट लिख दोगे इस चीज़ को। तो ये रहा है एस्टर की बात भाई। इसी प्रकार से आपको बहुत सारी चीज़ें दी मैंने यहाँ पर, जैसे कि आप देखोगे कीटोन के लिए आप ऑक्सो वर्ड यूज़ करते हो, कीटोन के लिए कीटोन का सुफिक्स तो होता है ऑक्सो, बट आप लास्ट में जो वर्ड यूज़ करते हो वन यूज़ करते हो, C double bond O, O N E, जैसे कि C H three C double bond O C H three, ketone हो गया। अब ये क्या हमारे पास, वैसे देखो तो आप मिथ इथ प्रोप, प्रोपेन हो गया, और यहाँ पर ए को हटा दो तो प्रोपे नोन कहा जाएगा, इसको क्या कहोगे, प्रोपेनोन, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, C H three C H two C double bond O C H three, यहाँ पर क्या लिखोगे, मिथ इथ प्रोब्यूट ब्यूटेनोन, एक तो लिख सकते हो ब्यूटेनोन, दूसरी क्या चीज़ लिख सकते हो, यहाँ से देखिए दूसरे नंबर पे आए तो ब्यूटेन टू वन भी लिख सकते हो इसको, ब्यूटेन, यहाँ पर कौन सा आ गया दूसरी पोजीशन पे टू वन, ठीक है। तो ये भी आप इसकी पोजीशन भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। एल्डिहाइड में क्या लिखते हैं, ये तो हो गया कीटोन का। एल्डिहाइड में क्या लिखते हैं, एल्डिहाइड में आपका ग्रुप होता है सी एच ओ। एल्डिहाइड में कौन सा ग्रुप है, सी एच ओ ग्रुप होता है, और लास्ट में लगते हैं ए एल, अल लिखते हैं, जैसे कि C H three, C H two, C H O. तो मिथ इथ प्रोप, प्रोपेनल, क्या बन गया, प्रोपेनल बन गया। तो ये आपको याद करने की जरूरत है भाई सारे के सारे। एक दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं यहाँ पर, बाकी तो हम जब अलग से इसके बारे में पढ़ेंगे ना उसमें बिल्कुल सारी चीज़ें बताएंगे अच्छे से। एल्कोहल के लिए जैसे ओ एच ग्रुप लिखते हो आप, एल्कोहल के लिए ओ एच ग्रुप लिखते हो, एल्कोहल, एल्कोहल में ओ एच लिखते हो, और लास्ट में क्या निकला जाता है ओ एल, सुफिक्स में आप ओ एल लिखते हो, जैसे कि C H three, C H two, C H two, O H, कितना हो गया मिथ इथ प्रोप। क्या होगा यहाँ पर, प्रोपेन होता है, एक और हटा के ओ एल लिख दो, प्रोपेनॉल बन गया। क्या बन गया, प्रोपेनॉल। तो इस प्रकार से और भी मिलेंगे भाई अपने को, फिलहाल के लिए हमने यही चीज़ें बताई आपको। बाकी हम इस सीरीज़ को ऐसे ही कंटिन्यू करते जा रहे हैं, आप इसको ध्यान से पढ़िए। ORGANIC CHEMISTRY बहुत आसान केमिस्ट्री है, ठीक है। तो ये अपना हो जाता है फंक्शनल ग्रुप के कुछ नोमेनक्लेचर के बारे में हमने बता दिया आपको। कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि हम वन बाय वन आगे नोमेनक्लेचर हर एक ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे, बट फिलहाल के लिए आप इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इनकी प्रैक्टिस कीजिए। आगे जब अपने पास आएगा कि जैसे कि हम अल्कोहल के लिए जो भी नोमेनक्लेचर होगी उसको एक साथ पढ़ेंगे, फिनोल के लिए होगी, ठीक है, ओ एच ग्रुप अपने पास एल्डिहाइड की है, कीटोन की है, अमाइड की है, ये वन बाय वन हम इसको डिस्कस करेंगे। वो हो सकता है कि जब अपनी ये यूनिट कंप्लीट हो जाए उसके बाद में एक लेक्चर में आपको अलग से करवाऊँ, ठीक है। तो अगले लेक्चर के अंदर मिस नहीं करना भाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर मैं आपको बताऊंगा बेसिक केमिस्ट्री के उन पार्ट के वजह में जिनके बगैर केमिस्ट्री, ORGANIC CHEMISTRY का ये लगा के चलो कि आप हार्ट बोल सकते हो, उनके बगैर आसान है ही नहीं। कौन कौन से टॉपिक, एक इंडक्टिव इफेक्ट, दूसरा हाइपर कॉन्जुगेशन, तीसरा हाइपर कंजुगेशन के बाद तीसरा जो टॉपिक अपने पास वो रहेगा रेजोनेंस, एक रहेगा मेसोमेरिक इफेक्ट, एक टॉपिक रहेगा अपना हाइपर कंजुगेशन और एक टॉपिक रहेगा अपने पास एरोमेटिसिटी। भाई ये वे टॉपिक हैं जिनके बगैर ORGANIC CHEMISTRY पॉसिबल है ही नहीं। तो हम वन बाय वन बहुत आसान तरीके से इन सभी टॉपिक को पढ़ेंगे। तो हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं इन टॉपिक के साथ, इंडक्टिव इफेक्ट के साथ। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।